हेलो फ्रिंड्स हेलो फ्रिंड्स आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल टेक्नलोजी तो आज मैं एक ऐसे मुबाइल के बारे में बात करने जा रहा हूं जो पिछले एक देश सालो में जिसका पर्फिमेंस कुछ अच्छा नहीं रहा या तो इस मुबाइल कंपणी ने एक अच्छा मुबाइल निकाला तो उसका प्राइस रेन्स बहुत खाई थै और अगर प्राइस रेन्स चूटेबल थी तो उसक इसस्पेसिफिकail बहुत देका पाई पर इस बार ये कुछ ऐसी मुबाइल फोन मार्केट में लेके आने वाली है जो बागी कमपनियों से बहतर ही नहीं उससे आगे निकल सकती है हम बात करने वाले हैं आज Nokia 9, Nokia 9 एक ऐसा फोन है, जो मार्केट में बहुत जल्द आने वाला है, अभी की जितनी भी mobile companies हैं, वो अपने mobile में 2 camera, 3 camera, यह जादर जादर 4 camera के साथ आई है, Nokia 9 आपको 5 camera, जहां तक Nokia company के बारे में हम बात करेंगे, एक वक्त था जो आप सब को पता ह जब Nokia हर market में चाया हुआ था, सब के पास आपको अगर कोई phone दिखता था, तो वो था Nokia, पर market में Samsung नए company उसके phone आने के बाद, market में Nokia का नाम धीरे धीरे कम होने लगा, एक ऐसा वक्त भी आया, जब Nokia market से हट ही गया, गाया भी हो गया, पर Nokia ने फिर से comeback किया, Nokia ने फिर से ने mobile market में launch किये, जैसे कि Nokia 3310, Nokia 8810, ये mobile Nokia company ने फिर से launch किया, पर कुछ कारणों से ये mobile company चल नहीं पाई, या फिर ये कहें, दुसरे mobile companies के सामने ये टिक नहीं पाई, दुसरे mobile companies इसे सस्ते range में, इसे बेटर स्पेसिफिकेशन साथ अच्छे phones ला रही थी, जिसे कारण ये ह हो सकता है कि public को ये phone ज़्यादा expensive लगा हो, या फिर उनको ये specification पसंद नहीं आया हो, कोई भी कारण से market में Nokia company चल नहीं पाई, पर Nokia company फिर से market में comeback करने वाली है, Nokia 9 के साथ, जहां तक हमारी जानकारी है, Nokia 9 का releasing date February 2019 था, पर नए global ownership HMD के अंदर इस releasing date को pre-pond कर दिया गया है जहां तक हम जानते हैं, Nokia 9 आपको market में January 2019 तक दिख सकेगी, जैसे कि आप Nokia 9 की in hand leaked pictures देख सकते हैं, जो कि आपको screen पे दिखाई दे रहा है, आप इस picture में देख सकते हैं, कि Nokia 9 में 5 cameras दे गई हैं, उसी की निचे एक sticker आपको देखेगा, उस sticker पर अगर आप गौर करें, तो Nokia 9 की date दे गई है, यह August 2018 की है, तो इसके हिसाब से हम यह पोल सकते हैं, कि surely आपको यह phone January 2019 तक दिखाई देगी, यह आपको मिल सकती है, अगर इसके specifications की बात करें, तो यह phone आपको 5.99 QHD Plus display के साथ मिलेगी, यह display without notch होगा, इसके प्रोसेसर की बात करें, तो इसमें आपको Qualcomm Snapdragon 845 का प्रोसेसर मिलेगा, साथ ही आपको 6GB या 8GB RAM का variant मिलेगा, और अगर आपके आप इसके Android वर्जन की बात करें, तो आपको इसमें latest 9.0 Android Pie का वर्जन मिलेगा, साथ में Nokia 9 आपको wireless charging का facility भी देगी, जहां तक Nokia company का कहना है, Nokia 9 वर्ल्ड का पहला स्मार्टफोन है, जो की Panta lens के साथ setup किया गया है, इस Panta lens को उन्होंने hexagonal setup में large LED flashlight के साथ model किया है, यह जो 5 LED lens है, वो कैसे काम करेंगी, Nokia company इस बारे में अभी तक कुछ clear नहीं है, पर यह sure है कि यह जो 5 lens है, आपको wide range और depth sensor देगी, क्योंकि यह जो sensor है, RPG sensor प्लस monochrome sensor के साथ आ रही है, जो कि बिल तो friends यह था हमारा आज का वीडियो Nokia 9 के उपर, अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो, तो please share कीजे, like कीजे और subscribe कीजे, और अगर आपको Nokia 9 से related कोई भी जानकारी चाहिए, या फिर अगर मुझसे कोई जानकारी मिस हो गई हो, तो आप हमें comment box में बता सकते हैं, य यह जानकारी मिस हो, तो आपको हमारा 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